Welcome to the next lecture of the banking company. Banking company का जो फॉर्मेट पार्ट है, नहीं क्या मैं बताया था कंसेप्ट है, तो उसके अंदर एक लास्ट में था बैलेंस शीट और प्रॉफिट लॉस का फॉर्मेट। देख लो हमने बहुत सारा करके हो चुके हैं, अभी ये लास्ट कंसेप्ट दिखाता हूँ। देखो banking का हमने बोला था इतना कंसेप्ट आपको पढ़ना है पूरा पूरा। Financial, financial statement of banking company में परफॉर्मिंग नॉन परफॉर्मिंग समझ गया कि कब उसको एनपीए डिक्लेयर करते हैं, है ना। एनपीए का कंडीशन याद है। तो एक बार परफॉर्मिंग नॉन परफॉर्मिंग हो गया तो उसका इनकम रिकग्नाइजेशन, परफॉर्मिंग का इनकम कैसे रिकग्नाइज करते हैं, एक्रू बेसिस पे, नॉन परफॉर्मिंग का रिसिप्ट बेसिस पे। 90 डेज के बाद एनपीए होता है, 90 डेज तक वो पीए ही रहता है। प्रोविजन एडवांस सीख लिए थे, standard sub standard doubtful loss asset. Provision advance जो गारंटी दिया डीआईसीजीसी और ईसीजीसी ने वो भी समझ लिए। रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटिंग, जितना एक्स्ट्रा डिस्काउंट है जो नेक्स्ट अकाउंटिंग ईयर में आता है उसको रिबेट बोलते हैं, उसका अकाउंटिंग कैसे करते, दो लेजर बनाते थे, हाँ एक लेजर बनाते थे रिबेट ऑन बिल डिस्काउंट, दूसरा bill discount on bill. Bill for collection assets और लाइबिलिटी बनाते थे, असेट्स और लाइबिलिटी, एक्सेप्टेंस एंडोर्समेंट दोनों उसी में कवर किया था। C R R S L R sir ने समझाया कि सी आर आर कितना परसेंट मेंटेन करना पड़ता है आरबीआई के पास, एस एल आर अपने पास ही रखना पड़ता है। कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो, हाँ, कार, और last balance sheet profit loss का फॉर्मेट। तो पहला हम समझ लेते हैं बैलेंस शीट का फॉर्मेट, उसके बाद प्रॉफिट और लॉस का फॉर्मेट। सुने, पहला बैलेंस शीट का फॉर्मेट, नेक्स्ट प्रॉफिट और लॉस का फॉर्मेट। तो सुने, पहला समझते हैं बैलेंस शीट का फॉर्मेट। तो बैलेंस शीट का फॉर्मेट के ऊपर क्वेश्चन बहुत कम आते हैं, लेकिन स्टडी मैट में क्वेश्चन है, इसीलिए जरूर करके जाना, इसीलिए जरूर करके जाना। मैं स्टडी मैट में क्वेश्चन करा रहा हूँ बेटा, सुन रहे हो? तो चलो बैलेंस शीट का फॉर्मेट ध्यान देना। पहले लिख देना form A, form A balance sheet का, फॉर्म बी प्रॉफिट लॉस का फॉर्मेट, वो बाद में कवर करूँगा। उसमें बैलेंस शीट लिखेंगे एज ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च जो भी रहेगा। कैपिटल इसके दो पार्ट होते हैं, जैसे आपके हाथ है दो पार्ट, ए <laughs> दो पार्ट नहीं, लेफ्ट और राइट, वैसी आपका जो लाइबिलिटी पार्ट है वो ऊपर लिखा, एसेट्स पार्ट नीचे लिखा। याद करो ना पहले का टी फॉर्म का बैलेंस शीट जो ट्वेल्थ में बनाते थे सोल ट्रेडर का, तो एसेट्स और लाइबिलिटी होते थे ना, तो पहले लाइबिलिटी पार्ट लिखा। लाइबिलिटी में क्या क्या प्रेजेंट करेंगे bank, capital, capital, capital schedule number one, schedule बोलना, नोट टू द अकाउंट नहीं बोलना। तो कैपिटल का शेड्यूल बनेगा शेड्यूल नंबर वन, यहाँ पे कैपिटल का अमाउंट आएगा बेटा जी, सुन रहे हो कौन सा अमाउंट आएगा, कैपिटल का अमाउंट आएगा इधर।
सर कैपिटल में क्या क्या लिखना है? ऑफकोर्स वो बैंक ने पैसा लगाया रहेगा ना, कुछ कैपिटल इन्वेस्ट किया रहेगा तो कैपिटल दिया रहेगा पक्का, तो कैपिटल में कोई हार्ड एडजस्टमेंट नहीं होता है, कैपिटल बस कैपिटल लिखना है। तो सबका शेड्यूल बनेगा capital, reserves, deposit, borrowing, other liability and provision, मतलब पाँच लाइबिलिटी है। हाँ, कैपिटल लाइबिलिटी में पाँच है, capital, reserve, deposit, borrowing, other. और एसेट्स में क्या क्या लिखना है आपको? एसेट्स में एक दो तीन चार पाँच छः एसेट्स में cash and balance with RBI, balance with bank and money at call and short notice, investment, advance, fixeds और अदर एसेट। जो कोई भी नहीं आता वो बाहर आता है, जैसे चप्पल कैसा मंदिर के बाहर रखते हैं वैसा कॉन्टिजेंट लायबिलिटी। चलो स्टार्ट करते हैं। Welcome to the next lecture of the banking. Okay, तो अब हम लोग करने जा रहे हैं बैलेंस शीट का फॉर्मेट। बैलेंस शीट का फॉर्मेट बेटा कैसे बनाएँगे, तो ये तो एक रफ आइडिया है कि इसको इसी ऑर्डर में बनाना। कल अगर इसमें से कोई नहीं रहेगा तो आपको तभी भी लिखना है कंपलसरी, मतलब जो शेड्यूल है ना वो फिक्स्ड है। पहला बात समझो, जो शेड्यूल है वो फिक्स्ड है। तो सबसे पहला लिखेंगे शेयर कैपिटल। हाँ, कैपिटल लायबिलिटी में शेयर कैपिटल, उसमें शेड्यूल नंबर वन बना देना शेयर कैपिटल का। जो भी बैंक का कैपिटल दिया रहेगा वो लिख देना, उसमें कोई हार्ड एडजस्टमेंट नहीं होता, ठीक है। यहाँ लिख देंगे हम कैपिटल। सेकंड क्या शो करना है आपको, रिजर्व्स एंड सरप्लस। तो रिजर्व सरप्लस में क्या आएगा ध्यान देना, डिटेल यहाँ साइड में लिखा हो। रिजर्व सरप्लस, बैंक को कुछ लॉ के हिसाब से कुछ मेंटेन करना पड़ता है, कुछ रिजर्व, स्टैट्यूटरी रिजर्व, और बाद में कुछ एडिशन बोलते हैं। एडिशन मतलब वो प्रॉफिट लॉस से बोलते हैं कि जितना भी तुम कमाते हो उसका कुछ परसेंट, अ, रखो स्टैट्यूटरी रिजर्व में, तो उसको बोलते हैं एडिशन। तो स्टैट्यूटरी रिजर्व ऐड एडिशन किया रहेगा तो ऐड कर देना। कैपिटल रिजर्व कोई और भी रिजर्व रहेगा तो वो लिख देना। सर ये प्रॉफिट लॉस किधर से आएगा, ये प्रॉफिट और लॉस अकाउंट, अ, from profit और लॉस स्टेटमेंट से आएगा। Balance of, uh, profit and loss, हाँ क्या प्रॉफिट और लॉस स्टेटमेंट जो बनाएँगे दिखा देता हूँ, ऐसा बनता है। टाइम प्लीज। ये जो प्रॉफिट लॉस, अ, दिखाता हूँ, रुको, हाँ ये देखो, ये एक प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट बनता है बाद में फॉर्म भी। तो प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट का इनकम एक्सपेंडिचर ये बात का बात है, हम सिखाएँगे, चिंता मत करो। जो लास्ट आंसर आता है ना balance carried down to balance sheet, यही आंसर, मतलब प्रॉफिट और लॉस अकाउंट का जो आंसर आता है वो आता है इधर पे। हम काम चलो आपको ये बता रहे हैं, सुन रहे हैं वापिस टाइम प्लीज़। हम क्या बोल रहे थे आपको, रिजर्व में क्या क्या शो करोगे, स्टैट्यूटरी रिजर्व, कुछ एडिशन हुआ तो ऐड कर देना, कैपिटल रिजर्व। और ये प्रॉफिट और लॉस का आंसर किधर से आएगा, balance of profit और लॉस अकाउंट, जो प्रॉफिट लॉस अकाउंट बनाने बोले थे वहाँ से आंसर आएगा, ठीक है। तो ये प्रॉफिट लॉस से आंसर आता है, सबको प्लस कर देना, रिजर्व का आंसर आएगा, इसको उठा के सॉल्यूशन में लिख देना रिजर्व।
अब आते हैं यहाँ से इंटरेस्टिंग, सबसे फेवरेट, सबका फेवरेट डिपॉजिट कभी भूलना नहीं है। डिपॉजिट और ये 3 और 9 ये भर भर के एडजस्टमेंट रहते हैं इसके अंदर। डिपॉजिट, तो सर डिपॉजिट क्या होता है, याद करो इंट्रोडक्शन लेक्चर मैंने बताया था, पब्लिक हमारे पास आती है, पैसा रखती है, तो पब्लिक का असेट है, हमारा लाइबिलिटी है, दोनों का असेट नहीं हो सकता है। वो हक है उनका, मांगेंगे पैसा तो हमारा लाइबिलिटी है, पे करेंगे। तो पब्लिक जो भी अकाउंट में पैसा रखती है, it can be F D, it can be saving account, it can be current account, वो सब का सब शेड्यूल नंबर 3 में लिखना है। ये रहा आंसर। तो शेड्यूल नंबर 3 में क्या क्या आएगा, fixed deposit, saving deposit, current account, वो भी क्रेडिट, क्रेडिट क्योंकि लाइबिलिटी क्रेडिट बैलेंस होता है, करंट अकाउंट डेबिट इधर नहीं आता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो इसी का टोटल उठा के ऊपर लिख देना है आपको। डिपॉजिट का आंसर बोलो, समझा, डिपॉजिट में क्या आएगा, मेरे को तो याद हो गया, fixed deposit, saving, saving deposit, current, कुछ रिकरिंग डिपॉजिट रहेगा तो वो भी आ जाएगा, समझे? यस सर। तो कैपिटल पहला, रिजर्व सरप्लस दूसरा, तीसरा डिपॉजिट, चौथा कौन है, बोरिंग। बैंक ने भी भीख मांगा है दूसरे से, बोरिंग किया है, तो जो भी बोरिंग किया उसका हम शेड्यूल बनाएंगे। तो शेड्यूल नंबर 4 बोरोइंग। अब बोरिंग हो सकता है बोरिंग इन इंडिया हो, बोरिंग आउटसाइड इंडिया हो, किधर से भी हो सकता है। तो बोरिंग इन इंडिया में आरबीआई से पैसा लिया है, क्योंकि आरबीआई के पास पैसा छापने का मशीन है, तो आरबीआई से लिया है, अदर बैंक से भी लिया हो सकता है, और कुछ बोरिंग आउटसाइड इंडिया रहेगा, मतलब जो जो बैंक ने भीख मांगा है दूसरे से उसको सब शेड्यूल नंबर 4 में शो करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट अब आते हैं शेड्यूल नंबर 5 में क्या आता है। ये सब कर्जा है, कर्जा के मर्जा नहीं, सब कर्जा है। अदर लाइबिलिटी, बेटा जो किधर भी नहीं आएगा ना वो शेड्यूल नंबर 5 में लिखने का, मतलब आपने ऐसा पूछने का ना वो कैपिटल है, ना वो रिजर्व है, ना वो डिपॉजिट है, ना वो बोरोइंग है, तो किधर आएगा, अदर में डाल देना, other liability and provision schedule number 5। तो शेड्यूल नंबर 5 में क्या क्या शो करेंगे ध्यान देना। तो शेड्यूल नंबर 5 में बिल्स पेबल, याद करो बैंक अपने आप के ऊपर कभी-कभी डिमांड ड्राफ्ट बनाती है, तो डिमांड ड्राफ्ट को आपको दे दिया, तो ये हम, ये उस बैंक का लाइबिलिटी है। जब भी आप वो डिमांड ड्राफ्ट प्रेजेंट करोगे, मैंने आईसीआई को दिया, आईसीआई ने उस बैंक को दिया एसबीआई का, तो एसबीआई बैंक का लाइबिलिटी है कि उस डिमांड ड्राफ्ट का पैसा देने का, तो बिल्स पेबल दिखाई देगा आपको banking में, बिल्स रिसीवेबल नहीं दिखाई देगा। सुने, तो बिल्स पेबल कहाँ लिखोगे, लाइबिलिटी साइड में, वो भी कहाँ लिखोगे, अदर लाइबिलिटी। फिर से बोलता हूँ, मैं गया एसबीआई बैंक में डिमांड ड्राफ्ट बनाया 10,000 का, मैंने आईसीआई को दिया एक, एक एनुअल, एक, अ, डिमांड ड्राफ्ट, एक चेक जैसा रहता है, वो कभी बाउंस नहीं होता है। फिर ये आईसीआई के पास गया, आईसीआई ने वो वापस एसबीआई को अपना अकाउंट में डिपॉजिट किया, तो वो, वो चेक क्लियर होगा, that is bank का लाइबिलिटी है। जो भी पैसा मैंने बैंक को दिया है, बैंक आईसीआई को देगी, बैंक आईसीआई को देगी, बैंक आईसीआई को देगी, that is bills payable. तो बैंक का हमेशा लाइबिलिटी होता है, एसेट नहीं होता है। आपको बिल्स रिसीवेबल कभी नहीं दिखाई देगा। इंटर ऑफिस एडजस्टमेंट, ये हाँ ये इंटरेस्टिंग है, इंटर ऑफिस एडजस्टमेंट ये दोनों साइड हो सकते हैं। इंटर ऑफिस एडजस्टमेंट सुन रहे हैं, ये दोनों जगह हो सकता है। What is inter office adjustment, ध्यान देना।
अ, हमारा बैंक, मेरा बैंक अकाउंट मेरे को मालूम है किधर है, मतलब, अ, बैंक का बहुत सारी शाखा होती है, ये तो आप देखिए हो ना। तो होता क्या है, अगर मेरा अकाउंट इधर मुंबई में है और मैं बाद में पता चला मैं कहीं और अकाउंट से अगर पैसा निकालता हूँ तो बाद में बैंक को भी लेना देना पड़ता है, अपना एडजस्टमेंट है। या मेरा अकाउंट एसबीआई में, मैं जाके मस्ती करता हूँ, किसी और एटीएम से पैसा निकालता हूँ, एक्सिस बैंक से, अ, केनरा बैंक से, तो कभी-कभी क्या होता है बाद में नेट सेटलमेंट करना पड़ता है। हाँ, नेट सेटलमेंट करना पड़ता है, इंटर ऑफिस एडजस्टमेंट, एक ऑफिस का दूसरा ऑफिस से कोई एडजस्टमेंट हो तो ये प्लस में भी हो सकते हैं, माइनस में भी हो सकते हैं। इंटर ऑफिस, CA inter नहीं, इंटर ऑफिस, ओके। तो एक ऑफिस का दूसरा ऑफिस का मतलब, अ, ये प्लस माइनस हो सकते हैं। हो सकता है एक बैंक को पैसा लेना है, दूसरे, ये जैसा हम लिख रहे हैं एसबीआई, तो एसबीआई को, अ, दूसरे को पैसा देना है, हाँ क्या, दूसरा ऑफिस को पेमेंट करना है, तो वो लिखेंगे लाइबिलिटी में लिखेंगे, तो इसको लिखेंगे शेड्यूल नंबर 5 में लिखेंगे, क्योंकि लाइबिलिटी है, हमको, हम आपको 20 लाख रुपए देने का है। लेकिन सिचुएशन उल्टा भी हो सकता है, दूसरा ऑफिस से उल्टा पैसा लेना है तो ये तो बैंक का असेट हो जाएगा, तो फिर शेड्यूल नंबर 5 में नहीं आएगा, फिर शेड्यूल नंबर 11 में आ जाएगा। याद रहेगा इंटर ऑफिस एडजस्टमेंट के बारे में क्या बताया सर ने, अगर बैंक को किसी को कोई और ऑफिस को पेमेंट करना है, इंटर ट्रांजेक्शन होते हैं ना ऑफिस का, तो अगर कुछ देने का रहेगा तो 5 में शो करेंगे, अगर वो लेने का रहेगा तभी भी इंटर ऑफिस एडजस्टमेंट ही बोलेंगे, लेकिन फिर कहाँ शो करेंगे, शेड्यूल नंबर 11 में शो करेंगे। तो याद रखना ये किसके बेस से डिसाइड होता है कि वो असेट है कि लाइबिलिटी है। अगर क्रेडिट बैलेंस है, लाइबिलिटी क्रेडिट होता है, तो फिर 5 में शो करेंगे। प्रोविजन करते हैं ना, प्रोविजन ये भी लाइबिलिटी है, तो याद रहेगा 5 में क्या आएगा, bills payable, inter office adjustment, वो भी कौन सा, ये क्रेडिट वाला, हाँ क्या, ये क्रेडिट रहता है, क्रेडिट और प्रोविजन फॉर टैक्स। आगे बढ़ते हैं तो याद रहेगा कैपिटल, रिजर्व, डिपॉजिट, बोरोइंग और अदर। मेरे को तो याद हो गया, देखो आंख बंद करके बोल रहा हूँ, capital, reserve, deposit, borrowing, other. Sir फिर से बोल के बताओ तो हमें तो capital, reserve, surplus, deposit, borrowing और अदर लाइबिलिटी एंड प्रोविजन, आपको भी ऐसी याद करना है। पता चला सर को ही नहीं आता है तो मतलब क्या है। चलो आ जाओ असेट्स में अभी क्या क्या लिखोगे। Assets, cash and balance with RBI, कुछ कैश बैंक है तो भाई खजाना रखा है, वो, अ, बहुत बड़ा जेल जैसा बना के रखा है, अंदर, अ, सूटकेस सूटकेस रखा है, तो कैश आरबीआई, अ, कैश बैंक अपने पास रखती है करोड़ में, तो cash and balance with RBI schedule number 6 बनाएंगे सर। इसमें क्या शो करेंगे, देखो यहाँ पर है दिखाई दे रहा है मेरे सर के ऊपर। क्या schedule number 6, cash and balance with RBI. इसमें क्या, इसमें दो ही आइटम आते हैं, जो कैश हमने अपने पास रखा है, जो कैश हमने अपने पास रखा है और जो कैश हमने आरबीआई के पास रखा है, यही इसी को लिखना है। तो ये नाम ही है ना शेड्यूल का, cash and balance with RBI. जो कैश आप अपने पास रखे हो, जो कैश आरबीआई के पास रखे हो, वो उसका, उसी का टोटल। तो इसमें दो ही आइटम आते हैं, cash and balance with RBI, schedule number 6 में डालना। अब आता है balance with bank and money at call and, uh, balance with bank and money at call and short note. इसमें क्या आता है सर? ये बनेगा शेड्यूल नंबर 7। उसके बाद सुनो इसमें क्या लिखना है, बैंक ने कैश अपने पास रखा है तो 6 में आएगा, लेकिन एसबीआई ने कुछ कैश कैनरा बैंक के पास रखा तो ये तो दूसरा बैंक में रखा है, आप दूसरा बैंक में खाता खोले हो तो balance with bank, balance with bank आपने दूसरा bank, balance with other bank, मतलब समझे ना, एक बैंक ने दूसरा बैंक के पास पैसा रखा है तो 7 में आएगा, समझे। तो balance with bank and money at call and short notice, एक बैंक दूसरा बैंक को 2 दिन के लिए पैसा देती है, ज़रूरत पड़ेगा तो 5 दिन के लिए, 6 दिन के लिए, इसको बोलते हैं शॉर्ट नोटिस। इसके लिए हम नोटिस नहीं देंगे। जैसा मेरे पास 10 करोड़ रुपए है तो सामने वाला बैंक मेरे को पैसा मांग रहे थे, उनको अर्जेंट पेमेंट करना है, तो मैंने उनको, अ, 10 करोड़ रुपए 2 दिन के लिए दिया है। फिर मैं इतना फॉर्मेलिटी नहीं करते बैठूंगा, लीगल पेपर वर्क नहीं करूंगा, भाई मेरे को मेरा पैसा चाहिए। कॉल पे ट्रांजेक्शन होता है, कॉल पे, money at call and short notice, इसका नोटिस बहुत ही शॉर्ट होता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, सीधा सीधा बोलूँ, एक बैंक ने दूसरा बैंक को दिया है, it can be खाता खोला, it can be आपको एडवांस जैसा दिया है, याद रहेगा। तो अपने पास रखेंगे तो 6, दूसरा बैंक के पास रखेंगे तो 7, ओके। तो balance with bank and money at call and short notice, बहुत बड़ा नाम है, याद रहेगा। तो बैलेंस विद बैंक मतलब एक बैंक ने दूसरा बैंक के पास पैसा रखा है, दूसरा money at call and short notice भी इधर ही शो करना है, ठीक है। बैंक एक दिन दो दिन के लिए पैसा देती है, अरे करोड़ के ऊपर ब्याज मिलता है, पैसा रखे रखे बढ़ता नहीं, लेकिन हम किसी को देंगे तो उस पर ब्याज मिलेगा, तो इसीलिए एक बैंक दूसरा बैंक को पैसा देती है। आगे बढ़ते हैं, 8 क्या आएगा, इन्वेस्टमेंट। बैंक पैसा रखे रखे वो झाड़ नहीं आने वाला है, उसको पैसे को इन्वेस्ट करेंगे, उस पर रिटर्न मिलेगा। Investment in government security, shares, debenture, तो जो भी इन्वेस्टमेंट किया रहेगा उसका टोटल इसके सामने लिख देना। दिखाई दे रहा है, मैं हाँ अभी दिख रहा है। इन्वेस्टमेंट में क्या लिखेंगे, जो भी इन्वेस्टमेंट बैंक ने किया रहेगा वो इन्वेस्टमेंट के सामने आ जाएगा। तो याद रहेगा cash and balance with RBI में क्या लिखोगे, cash in hand and balance with RBI. दूसरा में balance with bank and money and call, uh, short notice में दो आता है, दूसरा बैंक के पास पैसा रखे हो और दूसरा बैंक को शॉर्ट टाइम के लिए पैसा दिए, वही आता है। इन्वेस्टमेंट, जो भी बैंक का इन्वेस्टमेंट है शेड्यूल नंबर 8 में आएगा। 9 में क्या आएगा, हमने एडवांस दिया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बैंक का मेन धंधा यही तो है। याद करो स्टार्टिंग में बताया था परफॉर्मिंग असेट्स, एडवांस बैंक का असेट 3 ही होता है, स्टार्टिंग में बताया था। तो बिल परचेस भूल जाते हो भुलक्कड़ कहीं के, अरे बैंक का एसेट 3 ही होता है ना, ये देखो स्टार्टिंग में दिखाता हूँ, ये देखो बैंक का एसेट 3 होता है, कहाँ गया, हाँ ये देखो, नहीं इसके बाद नहीं, वो सेकेंड वीडियो में था, हाँ ये देखो बैंक का एसेट तीन है, बताया था ना, टर्म लोन, बिल परचेस और कैश क्रेडिट। मेन तो बैंक का यही तो धंधा है, लोन देना, बिल परचेस एंड डिस्काउंटिंग और ओवरड्राफ्ट फाइनेंस करना, तो यही बैंक का मेन असेट होता है। तो ये तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है बेटा जी, इसीलिए किधर शो करना है, इसको हम शो करेंगे नाइन के अंदर। कहाँ शो करेंगे? नाइन के अंदर। नाइन, इसका नाम है एडवांस। क्या नाम है बेटा? एडवांस। अब एडवांस में क्या था अच्छे से याद रखना, क्योंकि स्टार बनाया हो, स्टार में इसलिए इधर नहीं बनाया क्योंकि भाई वो शेड्यूल में बना रहा हूँ, क्योंकि भाई साहब इसको याद रखना है आपको, इसको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट आइटम है। और यहाँ पर जो डिपॉजिट है उसको आपको याद करना है, ठीक है, भूलना नहीं बेटा, क्योंकि बैंक का मेन बिजनेस तो यही तो है, बैंक का मेन बिजनेस। सुने? ओके, तो हम क्या पढ़ रहे थे? एडवांस में क्या लिखेंगे सर? सुनो, एडवांस में क्या लिखेंगे? बिल परचेस एंड डिस्काउंट याद करो, टू है ड्राइवर, मैं हूँ ड्रावी, दो, दो ड्राइवर ड्रावी ने एक दूसरे को बिल ड्रॉ किया, एक्सेप्ट किया और ड्राइवर बिल मेरे पास आया, बिल डिस्काउंट करा तो बैंक कुछ कट करती है, डिस्काउंट बाकी उसको दे दिए, मतलब बैंक ने अभी ऑन द स्पॉट एडवांस दिया उसको, जो पैसा उसको तीन महीने के बाद मिलना चाहिए था वो हमने अभी दे दिया उसको, एडवांस दिया। तो बिल परचेस एंड डिस्काउंट बैंक का मेन असेट्स है। दूसरा क्या सर? कैश क्रेडिट ओवरड्राफ्ट, वो करंट अकाउंट में माइनस में जाएगा तो ओवरड्राफ्ट बोलते हैं, तो बैंक ने आपको ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी दिया है, शॉर्ट टर्म, टर्म लोन दिया, लंबे समय के लिए दिया, तो बैंक ने सब एडवांस दिया। अब ये जो एडवांस है ना, bill purchase discounted, cash credit OD, term loan, इसको डिटेल में कभी डिस्क्लोजर दिखाना पड़ता है ये किसके ऊपर सिक्योर्ड है, क्योंकि बैंक ने अगर लोन दिया तो कुछ तो सिक्योरिटी लिया रहेगा, तो सिक्योर्ड बाय टेंजिबल एसेट अगर मालूम है तो बताओ, कवर्ड बाय बैंक या गवर्नमेंट गारंटी कुछ है तो वो बता दो। हाँ, किसी ने गारंटी दिया रहेगा, आपने जो लोन उनको दिया है कुछ गारंटी वगैरह दिया रहेगा तो वो बता दो। बाकी अनसिक्योर्ड पोर्शन, मतलब यही टोटल आपको फिर से यहाँ नीचे लिखना है, अरे ऊपर का टोटल फिर से लिखना है और बताना उसमें से कितना सिक्योर्ड है कितना अनसिक्योर्ड है। समझा? समझ में? मैं बाद में वीडियो हाइड करूँगा, चिंता मत करो पूरा, तब स्क्रीनशॉट चाहिए तो ले सकते हो। एडवांस याद रहेगा। अब आते हैं नंबर दस का दम। बैंक के पास कुछ एसेट्स भी होते हैं जिसको बोलते हैं फिक्स एसेट। जैसे कि बैंक के पास प्रीमाइसेस से कुछ एडिशन किया रहेगा तो ऐड करना, एडिशन मतलब परचेस किया है, और एसेट्स के ऊपर डेप्रिसिएशन होता है तो लेस हो जाएगा। ऐसी बैंक के पास फर्नीचर है तो फर्नीचर में एडिशन रहेगा तो ऐड कर देना, डेप्रिसिएशन रहेगा तो लेस कर देना, दोनों प्लस कर दो, फिक्स एसेट्स आ जाएगा। समझे? तो फिक्स एसेट्स में क्या लिखना है? बैंक के पास जो भी एसेट है वही लिखना है। कंप्यूटर भी एसेट्स है, अदर एसेट जो किधर भी नहीं आता अदर में आता है, हाँ जो किधर भी नहीं आएगा अदर में आएगा, ये रहा अदर एसेट। तो याद है इंटर ऑफिस एडजस्टमेंट, अगर क्रेडिट रहेगा तो इधर आएगा, इंटर ऑफिस एडजस्टमेंट अगर डेबिट रहेगा तो इधर पर आएगा, क्योंकि डेबिट एसेट डेबिट बैलेंस होता है। समझे बेटा?
इंटर ऑफिस एडजस्टमेंट क्रेडिट रहेगा तो यहाँ पर शो होगा, लेकिन डेबिट दिख रहा है आपको, डेबिट है देखो यहाँ पर, हाँ तो देख लेना वो डेबिट है या क्रेडिट है, नहीं तो पाँच नहीं तो ग्यारह, पाँच बज के ग्यारह, नहीं नहीं पाँच नहीं तो इलेवन में आएगा। इंटरेस्ट एक्रूड, हमने कुछ पैसा इन्वेस्ट किया तो उसका ब्याज नहीं मिला, आने वाला, क्योंकि इसका तो कोई नहीं, जिसका कोई नहीं उसका खुदा यार हो। देखो ना सिक्स में आएगा, ना सेवन में आएगा, ना एट में आएगा, ना नाइन में, ना टेन में, इलेवन में डाल देना, जो किधर भी नहीं आएगा इलेवन में डाल देना। Interest accrued, stationery and stamp, कुछ एसेट्स है बैंक का, हाँ स्टैम्प पेपर रखा है। Non banking assets acquire in satisfaction the claim का मतलब, अरे कभी कभी देखते नहीं हो, आ, आपको लोन दिया और बा-, बाइक का लोन दिया था, इंस्टॉलमेंट नहीं दिया तो बैंक ने बाइक उठा के लेके आया और ला के अंदर बैंक में रखा है। तो non banking assets acquire in satisfaction the claim, तुम पैसा नहीं दे रहे तो तुम्हारा एसेट्स ही जब्त कर लिया। तुमको कार लोन दिया था, तुमने नहीं दिया तो कार ही जब्त कर लेंगे। विजय माल्या भाग गए तो विजय माल्या का बहुत सारा संपत्ति जब्त कर लिया बैंक ने, ठीक है। तो non banking assets acquire in satisfaction of the claim, वो पैसा नहीं दे रहे थे उनका एसेट ही जब्त कर लिया, तो प्लस कर देना। तो जो किधर भी नहीं आएगा ना बेटा वो इलेवन में लिख देना, समझे। तो इलेवन ऑलमोस्ट सब हो गया। तो ये जो कैपिटल लाइबिलिटीज़ का टोटल कर देना, कोइंसिडेंस टैली हो जाएगा, ये टैली करना, ये टैली हो जाएगा। सर ये बारह क्या है, जैसा मंदिर में घुसते हो तो चप्पल बाहर रखते हो, वैसी बैलेंस शीट के बाहर रखना दो आइटम को, जिसका नाम है कॉन्टिजेंट लाइबिलिटी और bill for collection. Bill for collection समझाया था ना, बिल फॉर कलेक्शन, बिल हमको मिला है वसूली करने के लिए, हम वसूल करके वापस आपको दे देंगे, उसमें हमारा चार्जेस रहेगा। तो ये कोई ना मेरा एसेट है ना मेरा लाइबिलिटी है, चल बाहर निकल, तो बिल फॉर कलेक्शन बाहर लिखने का आपको। नंबर बारह कॉन्टिजेंट लाइबिलिटी बाहर लिखना, तो ध्यान देना कॉन्टिजेंट लाइबिलिटी में क्या क्या शो करना है। ये देखो कॉन्टिजेंट लाइबिलिटी में, कॉन्टिजेंट लाइबिलिटी में claim against the bank, bank के खिलाफ किसी ने कोर्ट में केस कर दिया तो ये कॉन्टिजेंट लाइबिलिटी भविष्य का लाइबिलिटी है, अलग से शो करना है। Liability on partly paid investment, कुछ इन्वेस्टमेंट पार्टली पेड है, मतलब कभी भी कॉल आ सकता है, चलो बुलावा आया है तो पैसा देना पड़ेगा। Liability on partly paid share, अरे मतलब एक शेयर हमने परचेस किया था, अ, दस रुपये, दस रुपये पे करना है, लेकिन अभी तक हमने केवल छः रुपये दिया, तो चार रुपये कभी भी मांग सकती है वो कंपनी, तो हमें देना पड़ेगा, कॉन्टिजेंट लाइबिलिटी है। गारंटी, आपने किसी गारंटी दिया है तो कॉन्टिजेंट लाइबिलिटी, कल वो पैसा डुबा देगा तो आपको देना पड़ेगा। एक्सेप्टेंस एंड इंडोर्समेंट, ये भी कॉन्टिजेंट लाइबिलिटी, तो जो भी कॉन्टिजेंट लाइबिलिटी रहेगा उसको बैलेंस शीट के बाहर शो करना है, एक से ज़्यादा है तो नोट बना देना, ठीक है। तो ऑलमोस्ट हो गया। एक बात और, आ, इसका जब प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे ना बेटा, किसका हम लोग, अ, प्रॉफिट लॉस और बैलेंस शीट का, तो एक, एक कंसेप्ट आएगा इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट के बारे में कुछ बात बता दो। देखो ये अपना स्टडी मैट से लिया है। इन्वेस्टमेंट, अ, बैंक ना कैटेगराइज करती है रूल से, इन्वेस्टमेंट को ग्रुप बनाती है 25% और 75%। 25% इन्वेस्टमेंट, अ, मैच्योरिटी के लिए रखी, मतलब हमने अगर कहाँ इन्वेस्ट किया है पैसा दस करोड़ रुपया, दस करोड़ रुपया, तो इसका जो ट्वेंटी फाइव परसेंट है, ट्वेंटी फाइव परसेंट मतलब two point five crore, two point five crore held till maturity बोलते हैं, held till maturity, H T M, that stand for held till maturity, मतलब ढाई करोड़ का जो इन्वेस्टमेंट है उसको हम कभी बेचेंगे नहीं। इसका मैच्योरिटी होता है ना, जैसे पैसा हमने दस साल के लिए लगा दिया, चार साल के लिए लगाया, तो अगर मैंने पैसा पाँच साल के लिए लगाया तो पाँच साल के बाद ही हम इसको आ, पैसा ये करेंगे, लेंगे इनसे पैसा। हेल्ड टिल मैच्योरिटी, जब उसका मैच्योरिटी होगा तभी हम लेंगे, उसको बोलते हैं हेल्ड टिल मैच्योरिटी। मतलब बैंक के पास जितना भी इन्वेस्टमेंट होता है उसको कैटेगराइज करती है। कुछ इन्वेस्टमेंट 25% मैच्योरिटी के लिए रखे हैं और बाकी बचा 75% मतलब 7.5 करोड़ इसको ट्रेडिंग के लिए रखे। ट्रेडिंग मतलब वो डेली भाव कम ज़्यादा होता है तो उसका बेनिफिट लेंगे, तो ट्रेडिंग के लिए रखे, मतलब पूरा इन्वेस्टमेंट ट्रेडिंग नहीं करते। 25% हेल्ड टिल मैच्योरिटी और बैलेंस जितना भी रहेगा वो ट्रेडिंग के लिए रखे हैं, ट्रेडिंग के लिए, held for trading, held for trading. ठीक है, चलो पढ़ो। यहाँ देखो, security acquire by the bank with the intention to hold up to the maturity, इसको बोलते हैं हेल्ड टिल मैच्योरिटी। मैक्स दीवाना कर दे, मैक्स पच्चीस percent of the investment through the bank can be descripted hold less than affordable percent, ठीक है ना, तो पच्चीस परसेंट ही रख सकते हैं मैच्योरिटी के लिए। और security acquire by the bank with the intention to trade in the trade करने के लिए, मतलब बाइंग सेलिंग करने के लिए, तो उसको बोलते हैं held for trading. Security which does not fall in the above two category available for sale, उसको बेचने के लिए रखे। तो तीन कैटेगरी है हेल्ड टिल, तो ओवरऑल आपको याद रहने का पच्चीस परसेंट इस कैटेगरी में आते हैं हेल्ड टिल मैच्योरिटी, बाकी हेल्ड फॉर ट्रेडिंग और अवेलेबल फॉर सेल उसको बेचने के लिए रखें, ठीक है, बाकी सेवेंटी फाइव परसेंट उसके अंदर आता है। बोलो याद रहेगा, याद रहेगा। तो पच्चीस परसेंट हेल्ड टिल मैच्योरिटी और सेवेंटी फाइव परसेंट वो दोनों कॉम्बिनेशन आ गए, कौन कौन, हेल्ड फॉर ट्रेडिंग और अवेलेबल फॉर सेल, ओके, वो सेवेंटी फाइव परसेंट। वो क्या होता है जो अवेलेबल फॉर सेल है ना, ये जो हेल्ड ट्रेडिंग वाला, उसको मार्केट भाव पे शो करना पड़ता है, तो उसका कम ज़्यादा होगा ना तो उसका इफेक्ट उसका प्रोविज़न करना पड़ता है। जितना भी अगर इन्वेस्टिंग का भाव कम हो जाएगा तो उसका प्रोविज़न करना पड़ता है, ठीक है। तो ये आएगा आपको जब प्रॉब्लम करेंगे तो इतना तो समझा, इन्वेस्टमेंट का दो पार्ट करना पड़ता है, ट्वेंटी फाइव परसेंट मैच्योरिटी के लिए, बाकी सेवेंटी फाइव परसेंट ट्रेडिंग के लिए। याद रहेगा बैलेंस शीट का फॉर्मेट याद रखना बेटा। उसके बाद ही हम आपको समझाएंगे जब प्रॉफिट लॉस करेंगे तो, तो प्रॉफिट लॉस का फॉर्मेट यही वाला है, लेकिन वो वीडियो में समझाऊंगा। पहला बैलेंस शीट समझते हैं, बाद में प्रॉफिट लॉस करेंगे, ठीक है। चलो इससे संबंधित खतरनाक प्रॉब्लम करेंगे स्टडी मैट का लेंथी लेंथी। एग्जाम में बैलेंस शीट वाला क्वेश्चन बहुत कम चांस होता है, लेकिन बेटा इसका मतलब ये थोड़ी नहीं कि छोड़ देने का, करने का। रुको मैं एक बार वीडियो हाइड कर देता हूँ, आपको कुछ लिखना है तो लिख सकते हो, स्क्रीनशॉट लेना ले सकते हो। मिला, फिर उसके बाद ये बैलेंस पार्ट, फिर ये बैलेंस पार्ट, ठीक है। चलो बाय बाय।